बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार papdi chaat की recipe शेयर करूँगी। कोई भी पार्टी है, दावत है या इफ्तार में आप इसको बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनती है। और इसके लिए papdi भी मैं आपको घर में बनाना सिखाऊंगी, बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताऊंगी तो कोई बिगनर भी इसको आसानी से बना लेगा। बहुत ही Crispy और ये खस्ता papdi बन के तैयार होती है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं recipe को। सबसे पहले papdi बनाने के लिए आटा गूंदेंगे। तो एक कप मैदा लिया है, हाफ टी स्पून मैंने उसमें नमक डाला है और हाफ टी स्पून ही मैंने ज़ीरा लिया है। उसको मैं हाथों से थोड़ा सा क्रश कर लूँगी तो उसकी बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। अब इसमें वन टेबल स्पून oil डालेंगे। इससे क्या होगा, papdi जो है बहुत ही Crispy और खस्ता बन के तैयार होगी। आप चाहें तो oil के बगैर भी बना सकते हैं, तब भी बहुत अच्छी बनती है, लेकिन oil डालने से बहुत ही अच्छी और Crispy सी बनती है। तो इन तमाम चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। जिस तरह से आटा गूंदते हैं ना, तो बस उसी तरह से इसकी डो हमने बना लेनी है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको गूंद लेंगे। तो इसकी डो ना तो ज़्यादा सख्त हो और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होनी चाहिए, क्योंकि सॉफ्ट होगी तो papdi अच्छी नहीं बनेगी। बस थोड़ा थोड़ा पानी मैं इसमें डालती जाऊंगी और इसकी डो तैयार कर लूँगी। थोड़ा थोड़ा सा इसमें पानी डाल के गूंदेंगे, वरना क्या होगा, एक साथ पानी डालने से आटा जो है वो बहुत पतला हो जाएगा और फिर इसकी papdi सही से नहीं बनेगी। तो यहाँ देखिए मैंने आटा गूंद लिया है और कितनी ज़बरदस्त डो जो है वो तैयार हो गई है। ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है और ना ही ज़्यादा सख्त है। और जिस तरह आटा गूंदते हैं उस तरह से मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए गूंद लूँगी तो परफेक्ट डो बन के तैयार हो गई है। अब इसको कवर करके कपड़े से काउंटर पर ही रहने देंगे आधे घंटे के लिए, ताकि डो जो है वो अच्छी तरह से सेट हो जाए। तब तक हरी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने ब्लेंडर लिया है, उसमें मैं डालूंगी एक गट्ठी हरा धनिया, जिसको मैंने अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लिया था। क्वार्टर कप इसमें मैं डालूंगी पुदीने के पत्ते, दो से तीन हरी मिर्चें ली हैं जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था वो डालेंगे। एक लहसुन का जवा डालेंगे, एक इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का लिया था वो डाल देंगे। हाफ टी स्पून ज़ीरा डालेंगे और हाफ टी स्पून ही इसमें नमक डालेंगे। या आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। और अब मैं इसमें डालूंगी वन टेबल स्पून भर के दही का और इसको कर लेंगे ब्लेंड अच्छी तरह से। तो ये देखें कितनी ज़बरदस्त सी चटनी जो है वो तैयार हो गई है। तो ये papdi chaat में बहुत ही मज़े की लगती है और ये वाली चटनी आप किसी भी चीज़ के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका कलर देखें कि कितना खूबसूरत कलर इसका आया है। तो बस इसको हम साइड पे रख देंगे। तो डो को आधा घंटा हो गया था तो बहुत अच्छे से ये सेट हो गई थी। तो देखें कितनी ज़बरदस्त डो बन के तैयार हुई है। तो अब मैं इसका एक पेड़ा सा बना लूँगी ताकि एक ही साथ सारी papdi जो है वो तैयार हो जाए। चाहें तो इसको दो हिस्सों में भी करके पेड़े बना सकते हैं। तो जिस तरह रोटी बनाते वक्त हम पेड़ा बनाते हैं उस तरह से मैंने इसका बना लिया है। अब थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे काउंटर पर। अब इसको बेल लेंगे तो इसको पतला बेलेंगे और इसकी एक बड़ी सारी रोटी बना लेंगे।
तो इसको पतला ही बेलना है ताकि papri जब हम इसको फ्राई करें तो बहुत ही मज़ेदार और Crispy सी बने, क्योंकि मोटी papri होगी तो वो Crispy नहीं बनेगी। और आटा गूंदने के बाद इसको आधे घंटे का रेस्ट ज़रूर दें तो डो बहुत अच्छे से सेट हो जाती है। तो देखिए रोटी को मैंने बेल लिया है। अब फोक की मदद से मैं इसको प्रिक कर लूँगी, छोटे छोटे से होल बना लूँगी इसके अंदर, ताकि जब इसको फ्राई करें तो ये फूले नहीं, वरना papri जो है वो पूड़ी की तरह फूल जाएगी। तो यहाँ देखिए मैंने सारी रोटी पर सुराख कर लिए हैं, छोटे छोटे से होल करने हैं इस पर। तो ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, आपने इसको लाजिम करना है। अब यहाँ मैंने कटर लिया है जिससे मैं papri की शेप बनाऊंगी। अगर आपके पास कोई स्टील का ग्लास है या कोई भी बोतल का ढक्कन है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। एक जैसी शेप में इसको काट लेंगे। तो मैंने बड़ी सारी रोटी बेल ली थी ताकि सारी papri जो है वो एक ही टाइम में ज़्यादा सारी बन जाए। तो यहाँ देखिए कटर से मैंने इसको काट लिया है। अब बाकी का जो आटा है वो इसके ऊपर से उतार लेंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी papri की शेप जो है वो बन के तैयार हो गई है और कितनी ज़बरदस्त बनी है। oil को मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे। अच्छा, इसको ठंडे oil में आपने नहीं डालना वरना ये Crispy नहीं बनेगी। oil थोड़ा सा गर्म होना चाहिए। तो व्यूअर्स, अगर अभी तक आपने मुझे SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से SUBSCRIBE कर लें, ये आपका सपोर्ट और प्यार होता है मेरे लिए। तो जैसे ही papri मैंने oil में डाली है तो इसमें फ़ौरन से चम्मच नहीं चलाना, थोड़ा सा सेट हो जाएगी तो फिर इसमें चम्मच चलाएंगे और बस चम्मच चलाते हुए इसको फ्राई करना है ताकि सारी साइडों से एक जैसा कलर आए। तो बहुत ही ज़बरदस्त ये बन के तैयार होती है। आप इसको समोसा चाट हो, दही बड़े हो, सब में यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखें कितनी अच्छी फ्राई हुई है, कितनी ज़बरदस्त है। और इस पर आपने होल ज़रूर करने हैं वरना ये फूल जाएगी और अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखें कितनी ज़बरदस्त बन के ये तैयार हो गई है। बस इसको निकाल लेंगे। तो ये देखें कितनी ज़बरदस्त बन के तैयार हुई है, बहुत ही टेस्टी बनी है, Crispy और कितनी खस्ता बनी है। तो अभी मैं आपको चेक भी कराती हूँ। ये देखें कितनी ज़बरदस्त बनी है। तो बस इसको आप रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हैं, फ्रिज में भी रखने की इसको ज़रूरत नहीं है, तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अब मैंने यहाँ दही लिया है, उसमें वन टेबल स्पून चीनी और हाफ टी स्पून नमक डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे, क्योंकि अगर दही थोड़ी सी खट्टी होगी तो चीनी डालने से इसका बैलेंस हो जाएगा। तो दही ज़्यादा पतली भी ना हो और ना ही ज़्यादा गाढ़ी हो, तो इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक करें, बिल्कुल इतना ही होना चाहिए। अब यहाँ मैंने एक डिश ले ली है इसको असेंबल करने के लिए। तो कोई भी डिश आप यूज़ कर सकते हैं जिसमें आपको चाट बनानी है। तो papri इसमें मैं तोड़ के रखूँगी। तो देखें कितनी ज़बरदस्त खस्ता papri बन के तैयार हुई है। तो आधी papri जो है वो तोड़ के मैंने डिश में डाल दी है। अब जो दही है वो इस papri पर डालेंगे। आधा दही मैं इसमें डालूंगी और आधा मैं बाद में डालूंगी। तो सारी papri को दही से अच्छी तरह से कवर कर लेंगे, क्योंकि आपने अगर papri बना के रखी होगी तो चाट बनाना तो बहुत ही आसान है। बस किचन में गए और चाट तैयार, बहुत ही टेस्टी बनती है ये। अब यहाँ मैंने बॉयल आलू लिए हैं, चॉप प्याज ली है और हरा धनिया लिया है। थोड़ा सा चॉप प्याज डालेंगे, थोड़े से बॉयल किए हुए आलू डालेंगे इसके ऊपर और दोबारा से मैं इसके ऊपर papri डालूंगी। अब वही स्टेप रिपीट करते हुए इसमें डालेंगे प्याज, उबले हुए बाकी के आलू।
और जो दही बचा के रखा था आधा, वो सारा इस पे डाल देंगे। और दही डालने के बाद जो हरी चटनी बनाई थी अब वो इसमें डालेंगे। तो यहाँ मैं तीन से चार टेबलस्पून हरी चटनी का इस्तेमाल करूँगी। तो ये आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है, तो आपको जितनी पसंद है तो आप इस हिसाब से डाल सकते हैं। तो इससे बहुत ही मज़े का फ्लेवर आता है। तो हरी चटनी डालने के बाद इसमें डालेंगे धनिया के पत्ते और इसको धनिया से गार्निश करेंगे। और अब इसमें मैं डालूंगी इमली की चटनी। इमली की चटनी की recipe डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आपको मिल जाएगी। तो अब इस पर डालेंगे सेव। ये भी आपको आसानी से किसी भी बेकरी से या किसी भी निमको वाली शॉप से मिल जाएगी। अब इसको गार्निश करेंगे अनार के दानों के साथ, तो बहुत ही मज़े के ये लगते हैं। हाफ टी स्पून भुना हुआ ज़ीरा डालेंगे इसके ऊपर और हाफ टी स्पून ही मैं इसको चाट मसाले से गार्निश करूँगी। तो ये देखें कितनी ज़बरदस्त सी papri chaat जो है वो बन के तैयार हो गई है। तो वीवर्स, ये थी आज की मज़ेदार सी recipe. उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलेंगे अगले कुकिंग व्लॉग में फिर एक नई recipe के साथ। मुझे अपनी ख़ास दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।